नमस्कार दोस्तों, मैं बिहार से बबलू कुमार बात कर रहा हूँ। मेरे साथ वैष्णो माता का दस रुपया ही का सिक्का बेचने के चक्कर में बीस हज़ार रुपये का fraud हो गया। हम यूट्यूब पर video देख रहे थे, उसमें बताया एक video में कि अगर आपके पास भी वैष्णो माता का दस रुपया ही का सिक्का है तो आपको दो लाख रुपए मिलेंगे एक सिक्के के। हम देख के बहुत खुश हो गए कि चलो मेरे पास एक दस रुपया ही का सिक्का है, उसको बेचेंगे तो हमको दो लाख रुपए मिल जाएगा। दोस्तों, हम लोग उतना पैसा आज तक दो लाख रुपया नहीं देखे थे, काहे कि हम इसी दुकान को चलाते हैं, ये चाय वाय बेचते हैं। फिर हमको ध्यान में आया कि इसमें एक नंबर दिया हुआ है, उसको हम फ़ोन किए उस नंबर पर, तो बताया कि ठीक है कि तुम उस सिक्के का फ़ोटो भेजो व्हाट्सएप पर हमारे। दोस्तों, हमारे पास जो सिक्का था वो उसका हमने फ़ोटो भेजा उसको, तो तुरंत हमको call किया और बोल रहा है कि अरे बा, तुम्हारे पास ये बहुत बेशकीमती सिक्का है, ये तुम्हारे पास कैसे आया है वैष्णो माता का ये दस रुपया ही का सिक्का। हमने बोला कि हम दुकान चलाते हैं, पान उन का, सिगरेट बीड़ी गुटखा खा, तो उसी में एक हमको मिला है, तो ये तुमको दो लाख रुपए मिल जाएंगे, तुम इसको बेचना चाहोगे? तो हमने बोला कि हाँ हाँ हम बेचेंगे इसको। तो हमने बोला इसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो उसने बोला कि ये काम करो, तुम तुम्हारे पास बैंक अकाउंट है? तो हमने बोला कि हाँ है। पैन कार्ड आधार कार्ड है? तो हम बोला कि हाँ है है। तो बोला कि ये तीनों का फ़ोटो भेजो। हम बोले कि नहीं, हम कैसे भेजेंगे, सब कहीं फोटो खाता में से पैसा वैसा निकाल लीजिएगा। तो बोला कि बेवकूफ़ है क्या तुम, हैं, कि ये तुम भेजेगा खाता तब ना तुम्हारे खाते में हम पैसा डालेंगे। तो हमने सोचा कि अच्छा ऐसा बात है, तो हमने उसको व्हाट्सअप कर दिए। उसके बाद फिर हमने उसको call किया, तो उसने बताया कि एक काम करो, जो तुम्हारे पास ये सिक्का है वैष्णो माता वाला, किसी को दिखाना मत, किसी को देना मत, नहीं तो तुमसे छीन लेगा। दोस्तों, हम और ये भी बताया किसी को बताना भी मत इसके बारे में, ये सिक्का तुम बेच रहे हो, तुम्हारे पास ये सिक्का है, किसी को मत बताना। हम घर में किसी को नहीं बताए। और दोस्तों, हम चुपचाप उसको तकिया के नीचे घुसा करके उसमें रख दिए। फिर अगले दिन उसने call किया, बोला कि ठीक है, तुम अपना सिक्का बेचना चाहता है तो एक काम करना पड़ेगा, कुछ कागजी कार्रवाई होता है, वो कार्रवाई कर लेने के बाद तुम अपना सिक्का बेच सकते हो, नहीं तो अगर तुम्हारे खाते में एकाएक दो लाख रुपए जाएगा तो तुम फंस जाएगा। तो हमने बोला कि क्या करना पड़ेगा हमको? तो वो हमको बताया कि ये काम करो, तुम जो सिक्का बेच रहा है उसका दो लाख रुपए हम दे रहे हैं, लेकिन एडवांस के तौर पर तुमको हम पचास हज़ार रुपये तुम्हारे खाते में दे देंगे, तुम किसी से बेचना मत, हमारे आदमी जाएंगे तो वो सिक्का ले लेंगे और तुमको डेढ़ लाख रुपए दे देंगे। दोस्तों, हम बहुत खुश हुए। हमने उससे पूछा भी आप कहाँ से बोल रहे हैं, तो बोला कि हम कलकत्ता से बोल रहे हैं। हमको बहुत खुश हुआ, हम किसी को नहीं बताएं।
फिर हमने बोला कि ठीक ठीक है, आप हमारे खाते में पैसा डाल दीजिए पचास हज़ार रुपये एडवांस। तो बोला कि एक मिनट, तुमको एक ध्यान रखना है, पहले जो कागजी कार्रवाई है उसके लिए तुमको पाँच हज़ार रुपया पहले हमको भेजो, ये कागज़ बन जाएगा, उसके बाद तुम्हारे खाते में हम पाँच पचास हज़ार रुपये भेज देंगे। दोस्तों हम क्या करें, हमने सोचा कि नहीं हम पाँच पाँच हज़ार रुपये कैसे पहले भेज सकते, पहले हमको आप पैसा भेजिए, हम तब आपको हम पाँच हज़ार रुपया भेजेंगे कागजी कार्रवाई के लिए। तो बोला कि ऐसा नहीं होता है, तुम बेवकूफ़ लग रहा है, तुमको पचास हज़ार रुपये एडवांस दे रहे हैं, तुम्हारे पास ही सिक्का रह रहा है, तुम पाँच हज़ार रुपये भेज दोगे तो कागज़ बन जाएगा, उसके बाद तुमको कोई दिक्कत नहीं होगा, नहीं तो तुम फंस जाओगे। तो हमने सोचा कि चलो भाई पचास हज़ार रुपये एडवांस आ रहे हैं, तो दुकान में जो सामान खरीदने के लिए जो रखे थे पैसा वो पूरा करके उसके खाते में डलवा दिए और बोला कि ठीक है देखो एक घंटा के अंदर में तुम्हारे पास पैसा पहुंच जाएगा। हम पासबुक ले जाके चेक करवाएं बैंक में, पैसा नहीं आया। फिर अगले दिन उसको call किए तो बोला कि वो कागजी कार्रवाई के लिए था पाँच हज़ार रुपया, अब हो गया है, आज तुम्हारे खाते में पैसा जाएंगे, लेकिन पाँच हज़ार रुपये का एक और तुमको काम कराना होगा कि जो जीएसटी कागज़ लगता है, sale टैक्स कागज़ लगता है, वो बनवाना होगा, तब तुम्हारे खाते में पैसा जाएगा। हम तो दोस्तों हम परेशान हो गए कि अब फिर ये बोल रहा है पाँच हज़ार रुपया और देने के लिए। हम एक दोस्त से उधार लिए पैसा, उधार ले करके और उसको फिर हम पाँच हज़ार रुपये डलवाएं। उसके बाद बोला कि देखो आज तुम्हारा खाता में पैसा चला जाएगा। उसके बाद शनिवार को हम डलवाए थे, नहीं पैसा आया तो सोमवार को उसके उस खाता को लेकर के जाके चेक कराए तो पैसा नहीं आया था दोस्तों। हम फिर उसको जाके फ़ोन किए तो बोला कि ये काम करो, ये जो तुम्हारे पास हेवी अमाउंट जा रहा है, हेवी अमाउंट जा रहा है, उसके लिए एक और वेरिफिकेशन, कागजी वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, जो तुमको बीस हज़ार रुपये और देना होगा, और ये तुम्हारे पास एक लाख रुपए हम एडवांस के तौर पर भेज देंगे और तुम्हारा ये काम बन जाएगा, तुम अपना सिक्का रखना रहना अपने पास, बाद में जाएगा और पचास एक लाख रुपए और देगा, सामान तुम्हारा ले लेगा। हम बोले कि ना, हमको लग रहा है कि आप हमारे साथ fraud कर रहे हैं। तो बोला बेवकूफ़ है, तुम्हारे साथ fraud क्यों करेंगे, हैं? तो हम बोले कि नहीं, हम जो पैसा आपको दस हज़ार रुपये डाले हैं वो हमको भेज दीजिए। तो बोला कि नहीं, वो पैसा नहीं मिलेगा जब तक ये कागजी कार्रवाई नहीं कराएगा पूरा तो, तो पैसा नहीं मिलेगा, और नहीं तो तुम छोड़ना चाहते हो तो छोड़ दो, ये भी पैसा नहीं मिलेगा। दोस्तों हम क्या कहें, हम, हम बहुत फिर में फंस गए। फिर उसको हम किसी तरह, एक पुराना मोटरसाइकिल था उसको बेचे पंद्रह हज़ार या पाँच हज़ार दीदी के यहाँ से मांग के लाए कि हम एगो काम करें, सामान घटा है, सामान खरीदना है, हम बेच करके दे देंगे दीदी को, और चुपचाप पैसा उसके खाते में डलवा दिए। दोस्तों अब वो ना फ़ोन हमारा उठाता है ना कुछ, उसका फ़ोन स्विच ऑफ बता रहा है, और हम उसके चक्कर में वैष्णो माता वाला सिक्का बेचने के चक्कर में मेरे साथ तीस हज़ार रुपये का fraud हो गया। दोस्तों हम गरीब आदमी, ये सब छोटा मोटा दुकान चलाने वाला फंस गए।
दोस्तों, आपसे यही कहेंगे कि आप लोग भी पुराना सिक्का वैष्णो माता का से कोई भी सिक्का बेचने के चक्कर में नहीं पड़े, नहीं तो आपके साथ भी धोखा हो जाएगा। हमारे साथ धोखा हो गया है, हम बहुत परेशान हैं। हमारी मदद करें दोस्तों, हमारी मदद करें।